पाकिस्तान की सोशल मीडिया इंफ्लूएंसर सूफी मलिक और भारत की अंजली चक्रा ने अलग होने का फैसला कर लिया है पात साल पहले आपस में शादी का फैसला करके ये लेस्बियन कपल चर्चा में आया था अब अंजली चक्रा ने सूफी पर बेवफाई का आरोप लगाते हुए ब्रेक अप का एलान कर दिया है वहीं सूफी ने पहले ही अपनी गलती स्विकार कर ली थी बता दें कि ये लेस्बियन कपल तब चर्चा में आया था जब दोनों ने शादी करने का एलान किया था जटके की तरह हो सकता है लेकिन सच यही है कि अब हमारा सफर बदल रहा है मैंने सूफी की बेवफाई की वज़े से अपनी शादी और रिलेशन को खत्म करने का फैसला किया लेकिन कोई भी सूफी के बारे में निगेटिव बाते नहीं करेगा वो मेरा प्यार है मैं उससे अभी भी बहुत बे इत्वा महबद करती हूँ बता दे कि कुछ सब्दा पहले सूफी ने भी इंस्टाग्राम पर बेवफाई की बात मानी थी सूफी ने कहा कि उन्होंने նादी से कुछ अफ्टे पहले ही अपनी मंगेतर के साथ बेवफाई की और यह उनकी गलती है शूपी ने कहा कि मैं उसे ही उस सबसे ज़्यादा खेस पहुंचाई जिससे सबसे ज़्यादा प्यार करती हूँ जिसकी मैं सबसे ज़्यादा परवा करती हूँ उसी को मैंने दोखा दिया है बता दें कि ये कपल पांच साल से साथ था, दोनों ने सगाई भी कर ली थी बता दें कि अंजली न्यूयॉक और सेंट फ्रांसिस्को में वैडिंग प्लानिंग का काम करती हैं वही सूपी लाइस्टाइल और ट्रेवल कॉंटेंट क्रियेटर है कुछ फैंस का कहना है कि यहां ब्रेक अप केवल एक प्रांक है वह एंजली ने यह भी काया है कि उन्होंने अपनी ओनलाइन वेडिंग रजिस्ट्री भी करवा दी पता दें कि दोनों का एक यूट्यूब चैनल है जिस पर एक लाग से जादा सब्सक्राइबर बड़ी बात यह है कि दोनों अलग हो रहे हैं एक माफी मांग रहा है तो दूसरा आपने प्यार का इजहार कर रहा है एनपी टाइम्स की रिपोर्ट